Chances are when you fall asleep with a prayer of gratitude on your lips, you will wake with a song of joy in your heart. मैं shreyas badiye आप सबका मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम ancient history of India से लेक्चर नंबर चालीस पे डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें हम पोस्ट मौर्यन इस टॉपिक से Kanvas और Cheti dynasty या फिर chedi dynasty को स्टडी करेंगे। जैसे कि हम पिछले कुछ लेक्चर से पोस्ट मौर्यंस को स्टडी कर रहे थे, तो जिन लोगों ने मेरे प्रीवियस लेक्चर्स पोस्ट मौर्यंस के नहीं देखे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, उन्हें देख ले ताकि ये लेक्चर समझने में आपको आसानी जाए। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, ये मेरा फेसबुक पेज है, और अपडेट्स चाहते हैं तो फेसबुक पेज या फिर मेरा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, और ये मेरा यूट्यूब चैनल है। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। ओके, सो हमेशा की तरह हम सबसे पहले पोस्ट मौर्यंस में सक्सेसर ऑफ मौर्यंस जो है ये स्लाइड देख लेते हैं। ये स्लाइड मैं आपको बार बार क्यों दिखाता हूँ, ये अगर आपके मन में सवाल होगा तो ये स्लाइड आपको याद हो जाए, इसीलिए मैं आपको जितने भी पोस्ट मौर्यंस के लेक्चर लिए उसमें मैंने ये स्लाइड आपको दिखाई हुई है। देखिए, मौर्यंस जब जाते हैं तो उनका किंगडम जो है अलग अलग हिस्सों में बंट जाता है, जिसमें अलग अलग सक्सेसर्स आते हैं। सो, कुछ फॉरेन के रूलर्स थे जिन्होंने कुछ एरिया कॉन्कर कर लिया जो मौर्यंस था उनका, और वो थे इंडो ग्रीक, शकास, पार्थियंस और कुशांस। इन चारों को हम स्टडी कर चुके हैं। उसके बाद अब हम नेटिव सक्सेसर्स के तरफ बढ़ चुके हैं और हमने सुंगा डायनेस्टी को ऑलरेडी स्टडी कर लिया। इस वीडियो लेक्चर में हम कानवा और चेती या फिर chedi dynasty को स्टडी करेंगे। उसके बाद जो अगला लेक्चर होगा उसमें हम सातवाहनास पढ़ेंगे। तो इसमें हम Kanvas और Cheti dynasty को स्टडी करेंगे, इसीलिए क्योंकि इन दो ये दो डायनेस्टीज ऐसी है जिनको डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसके इन दो डायनेस्टीज के ज़्यादा एविडेंसेस मिले नहीं है हमारे हिस्टोरियंस को, इसीलिए इतिहास में इनके बारे में ज़्यादा जानकारी है नहीं। इसीलिए हम सातवाहन जो होते हैं जिनके बारे में हमारे पास इनफ एविडेंस है उसको उनको हम बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सो सातवाहनाज के लिए हम अलग लेक्चर बनाएंगे। तो इस लेक्चर में हम Kanvas और Cheti dynasty को पढ़ेंगे। जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट है उतनी मैं आपको बताऊंगा और जितने हमने एविडेंस मिले उतने ही मैं आपको बताऊंगा। सो उतनी चीज़ें आप याद रख लेंगे, it is it will be more than enough for you. ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा होगी और मैं मानता हूँ ये इन्फॉर्मेशन बहुत कम है, बट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू या फिर जो भी आपकी नॉलेज है वो पॉइंट ऑफ व्यू ये बहुत ज़्यादा है, ये समझ लीजिए। सो, आइए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं Kanvas से। Kanvas की जो मोस्ट एक्सेप्टेड डेट मानी जाती है, उनका रूल जब चला वो वो डेट है पचहत्तर बीसी से तीस बीसी तक। अब कहीं कहीं पे तिहत्तर बीसी से भी दिया हुआ है अट्ठाईस बीसी तक, बट मैंने जितने सोर्सेस चेक किए उसमें मुझे सबसे एक्सेप्टेड डेट यही लगी, इसीलिए मैं भी चाहता हूँ कि आप यही डेट याद रखें जो कि मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है। अब मैं आपको ये बता दूं कि Kanvas जो है वो सबसे पहले पुराण जो है इस देश में जो पुराण हुआ करते थे उन पुराणों के अकॉर्डिंग अगर हम जाते हैं तो इस kanva dynasty में चार किंग्स रह चुके हैं। देखिए मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ kanva dynasty के बारे में हमा, हमारे पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसीलिए नहीं है क्योंकि एविडेंसेस हमें ज़्यादा मिले नहीं है। जैसे यहाँ एविडेंस के तौर पे हम पुराण का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पुराण में ये लिखा हुआ है कि चार kanva dynasty में किंग होके गए हैं, उनके नाम रह चुके हैं वासुदेव कानवा, Bhumimitra, नारायण और सुसारमन। सुसारमन इनके ये आखिरी किंग बनते kanva dynasty के, ऐसा पुराण मानते हैं। तो ये चार किंग के नाम आप याद रखेंगे, वासुदेव, Bhumimitra, नारायण और सुसारमन। उसके बाद हम ये देखते हैं कि जो ये कानवाज थे ये ब्राह्मण थे, ये हमें एविडेंसेस से पता चलता है। ओके, उसके बाद ये पता चलता है कि जो मगध एम्पायर था वो इनके वक्त बहुत छोटा सा हो गया था, क्योंकि वो भी अलग अलग रूलर जो थे उस पर रूल करते थे, तो अलग अलग हिस्सों में बट चुका था, तो वो बहुत डिमिनिश हो चुका था, बहुत कम हो चुका था। तो ये भी हमें पता चलता है, ये एक इन्फॉर्मेशन तो मगध पे ये लोग थे ये भी पता चलता है। उसके साथ साथ ये लोग जब हुआ करते थे तब नॉर्थ वेस्ट रीजन में ग्रीक रहा करते थे और जो गंगेटिक प्लेन्स का पार्ट है वहाँ अलग अलग और भी रूलर्स रहा करते थे। जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको कुछ मैप भी दिखा चुका हूँ, तो यहाँ पे बहुत सारे रूलर्स यहाँ पे हमें रूल करते हुए दिखते हैं जब ये पूरी डायनेस्टी जो है मौर्यन डायनेस्टी ये खत्म होती है। तो इस तरह से यहाँ बहुत अलग अलग रूलर्स रह के गए, तो इनके वक्त भी इतने रूलर्स रह गए। आखिरी जो कानवा किंग थे वो सुसारमान थे, और सुसारमान जो थे उनको मारा हुआ था, उनका नाम था सातवाहना। सातवाहना जो थे आंध्र किंग भी कहा जाता है उनको, उन्होंने इनको मार दिया और इनको मारने के बाद सातवाहन डायनेस्टी शुरू हो जाती है। तो इतनी ही चीज़ें आपको kanva dynasty के बारे में याद रखनी है, इससे ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन नहीं भी रही तो कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा एविडेंस जिससे मिले हैं उसी में की इंफॉर्मेशन है। सो, इतना आपके लिए मोर देन इनफ होगा। अब हम कानवा के बाद अगले डायनेस्टी की तरफ बढ़ते हैं जो कि बनती है Cheti या फिर chedi dynasty. Cheti या फिर chedi dynasty जो है ये क्या है, ये देख, ये डायनेस्टी का जो मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है ये मानी जाती है फर्स्ट सेंचुरी बीसी की। इनके बारे में तो बहुत ही कम इंफॉर्मेशन हमें मिली हुई है, और अगर देखा गया तो हाथी गुम्फा केव है एक, उसी में जितनी इंफॉर्मेशन मिली वही इंफॉर्मेशन से हमें Cheti या फिर chedi dynasty के बारे में पता चलता है। अदरवाइज हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन इनके बारे में नहीं है, कोई एविडेंसेस नहीं है। बट हालांकि ये इतिहास का हिस्सा है इसीलिए हम इन्हें स्टडी करते हैं। So most accepted period is first century B C. So आइए हम इंफॉर्मेशन लेते हैं chedi dynasty के बारे में। उसमें सबसे पहले आपको ये जानना है कि जो Cheti या फिर chedi dynasty, इसको Cheti भी कहा जाता है और चेदी भी कहा जाता है, ये डायनेस्टी इमर्ज कर गई थी कलिंगा में। कलिंगा जो रीजन होता है वहां से इसने अपनी शुरुआत की थी। अगर आप देखें इंडिया के मैप में अगर हम देखते हैं तो आपको कलिंगा जो है वो यहाँ पे नजर आ रहा है, ये है कलिंगा। ये जो कलिंगा रीजन है यहाँ से इनका शुरुआत हुई थी chedi dynasty की, ऐसा माना जाता है। अब ये सब चीज़ें और ये इसकी शुरुआत फर्स्ट सेंचुरी बीसी में शुरू हुई थी। ओके, सो यहाँ पे ये जितनी भी चीज़ें हमें पता चल रही है chedi dynasty की, वो एक ही जगह से पता चलती है, वो है हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन। हाथी गुफा करके जो गुफा है ये, इसमें जितनी भी चीज़ें ये इस तरह से इंस्क्रिप्शन कुछ लिखे हुए हैं अंदर पत्थरों पे, और इसी से हमें इंफॉर्मेशन मिलती है chedi dynasty के बारे में। और ये है भुवनेश्वर के पास, भुवनेश्वर जो उड़ीसा है उसके पास है, यहाँ से ही हमें इंफॉर्मेशन मिली। इसके अलावा chedi dynasty के लिए, लिए हमारे पास कोई भी सोर्स नहीं है। ये जो इंस्क्रिप्शन है ये ऐसा कहा जाता है कि किंग खारावेल करके जो थे उन्होंने लिखा हुआ था, और ये थर्ड किंग थे chedi dynasty के। chedi dynasty के थर्ड किंग खारावेला थे, और खारावेला जो थे उन्होंने ही ये लिखवाए थे, इसीलिए इन्होंने जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो यहाँ लिखी है और उतनी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे पता चलती है। खारावेला हमें इंफॉर्मेशन जो पता चलती है हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन से वो ये है कि खारावेला जो थे ये फॉलोअर थे जैनिज्म के, ये जैनिज्म को मानते थे, ये जैनिज्म के फॉलोअर थे। ये चीज़ हमें सबसे ज़्यादा पता चलती है। ये जो गुफा है ये जैनिज्म की का ही एक आर्किटेक्चर का पार्ट है, जो हम जब आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हैं तो उसमें हमें ये स्टडी करना होता है। उसके साथ साथ बाकी नाम भी हमें इस इंस्क्रिप्शन के थ्रू पता चलते हैं इस डायनेस्टी के हुआ करते थे चेटी chedi dynasty के, जैसे कि हम देख सकते हैं कि चेता या फिर चेतवामसा या फिर महामेघवाहना, तो इस तरह के हमें नाम पता चलते हैं chedi dynasty के अलग अलग इन इंस्क्रिप्शन से। तो यही यहाँ आपको जितने भी क्वेश्चन बनेंगे एग्जाम से वो इसी पार्ट से बनेंगे। सो याद रखिएगा ये दो डायनेस्टी जो आज हमने स्टडी की वो थी Kanvas और दूसरी थी chedi dynasty. सो इस तरह से आज हमारा लेक्चर रहा, जिसमें आज हम कहाँ तक कंप्लीट कर चुके हैं ये भी देख लेते हैं। आज हम Kanvas और चेती या फिर चेदी को कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमें सक्सेसर ऑफ मौर्यंस में सिर्फ सातवाहन स्टडी करना है, तो अगले लेक्चर में हम सातवाहनाज के साथ मिलेंगे। और अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को, ताकि मैं इसी तरह आपके साथ नॉलेज शेयर कर सकूं। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो फॉलो और लाइक कर सकते हैं मेरे फेसबुक पेजेस को। Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन ये मेरे फेसबुक पेजेस के नाम है। अगर आप मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं या मेरे बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। Shreyas Badiye the peace lover मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।